जय बाबा बर्फानी जी, भूके कोँवन, प्यासे कोपानी जी, बाबा जी के सब प्यारे भक्तों को ओम नमस्षिवाय जैसा कि आप सबी भक्त जानते हैं कि कोरोना महामारी का प्रभा दीरे देश में कम होता जा रहा है पहली और दूसरी लहर में जो परिस्तितियावा हालात थे वो तीसरी लहर में कम है भक तो अब तीसरी लहर भी थमती नजर आ रही है कोरोना की तीसरी लहर के मंद बढ़ने के साथ श्रीयमनाची यात्रा 2022 की तैयारियां शुरू हो गई है जिलाइस्तर पर यात्रा की तैयारियों को लेकर काम शुरू कर दिया गया है देश-विदेश से आने वाले सभी श्रद्दालों के लिए पड़ा विस्तलों के विस्तार का काम भी चल रहा है जैसा के आप सभी जानते हैं कि बावा बरफानी जी की यात्रा जून महीने के अंत में या जुलाइ महीने के पहले सब्ता में शुरू होती है और अक्षा बंदन पर्व के दिन संपन्न हो जाती है कोविड संक्रमन के कम होने से इस बार यात्रा में डॉक्टरों की सेवाएं लेने की भी तैयारी की जा रही है सूत्रों के अनिसार श्री अमनाजी शायनबूर्ट की ओर से जल्द ही उचिस्तरिय बैटक कर यात्रा को अंतिन रूप दिया जाएगा तो ये सबी बक्तों के लिए बहुत बड़ी खुशकबरी है कि यात्रा की तैयारियां जोर शोर से चल रही है और जल्द ही श्री अमनाजी शायनबूर्ट द्वारा यात्रा की डेट डिकलियर कर दी जाएंगी तो श्री अमनाची यात्रा में बुन्यादी सुविदाय बढ़ानी के साथ यात्रियों की पड़ाविस्तल के विस्तार पर विशेश ध्यान दिया जा रहा है श्री नगर में 2800 यात्रियों की शम्तावाला, रामबन के चंद्रकोट में 3600 यात्रियों और जम्मू के मजीन में 3000 यात्रियों की शम्तावाले आधनिक पड़ाविस्तलों का निर्मान किया जा रहा है आने वाले समय में यात्रियों के इन पड़ा विस्तलों की सुविदा मिलने लगेंगी जिसे की यात्रा पर जाने वाली यात्रियों को काफी सुविदा हो जाएगी श्री अमर्नार जी कुफा के पास केबल कार की उज़ना का प्रस्ताफ रखा गया था जिससे के भक्तों की यात्रा को सुगम बनाया जा सकी इस साल बाबा जी की दर्शन के लिए लगबग 10 लाग भक्तों के पहुंचने की संबावना जताई जा रही है क्योंकि आप सभी जानते हैं कि पिछले दो साल से कोरोना के चलते बाबा जी की यात्रा नहीं हुपाई है वसाल 2019 में जम्मू कश्मीर राज्य में धारा 370 हटाने के लिए यात्रा को बीच में ही इस्तगित करना पड़ा था इसलिए इस साल भारी संख्या में श्रद्दालों के पहुँचने की संबावना है तो वक्तों यदि आप भी इस वर्ष बाबा जी की यात्रा पर जाने का प्लान कर रहे हैं और यात्रा से जुड़ी किसी भी प्रकार की कोई जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो कृपे आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर हमसे जानकारी प्राप्त कर सकते हैं बाबा जी की आशिर्वात से हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि हम जल्द से जल्द और सही जानकारी आप सभी बक्तों तक पहुँचा सकें बाबाजी के सबी प्यारे भक्तों को ओम नमस्षिवाई